subscribe कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome to entgurgaon.com. I am Dr. Manish Prakash, Senior ENT Consultant and Head and Neck Cancer Surgeon at Mayom Hospital, Gurgaon. आज मैं आप लोगों से एक बहुत ही नए टॉपिक के बारे में बात करूंगा, sialendoscopy. Sialendoscopy माने के हमारे सलाइवरी ग्लैंड्स की और salivaryducts की एंडोस्कोपी। हमारे बॉडी में सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं जिनका नाम पैरोटिड gland होता है और सबमैंडिबुलर सलाइवरी gland होता है। इन ग्लैंड्स का जो हमारे गालों में और हमारे जबड़े के नीचे वाले पोजीशन में होते हैं, इनका काम सलाइवा बनाना होता है। ये सलाइवा इन gland से डक्ट्स के द्वारा रिसाव होता है जब भी हम खाना को देखते हैं या खाना चबाते हैं, और ये सलाइवा हमारे फूड के डाइजेशन में और फूड के च्यूइंग में हेल्पफुल होता है। इसके साथ साथ ये इसमें हमारे कुछ एंटीबैक्टीरियल और एंटी बैक्टीरियोस्टैटिक भी चीज़ें होती हैं सलाइवा में, जो हमारे माउथ की ओरल हाइजीन को क्लीन करने में, हमारे दांतों को साफ़ रखने में और उनको गम्स को प्रोटेक्ट करने में हेल्पफुल होती हैं। जब भी हम देखते हैं कि हमारे सलाइवा के रिसाव में रुकावट आती है, जैसे कि वहाँ पे कोई स्लज बन जाने की वजह से या फिर कोई पथरी बन जाने की वजह से, या वहाँ पे जो डक्ट का रास्ता होता है जब वो संकरा हो जाता है तो वहाँ पे रुकावट बनने लगती है और इसकी वजह से ये gland सूजने लगता है या बड़ा होने लगता है। अक्सर ये चीज़ जब भी हम खाना खाते हैं तो उसके टाइम पे gland में सूजन आ जाती है और gland वहाँ पे फूल के बड़ा हो सकता है। इसके साथ साथ इसमें दर्द भी हो सकता है और gland को दबाने पे नमकीन नमकीन मुंह में पानी, जो सलाइवा का गाढ़ा मिक्सचर होता है, वो मुंह में आने लगता है और इससे patient काफ़ी परेशान रहता है क्योंकि वो खाना नहीं खा पाता आसानी से, खाने को देखने में उसको दर्द होने लगता है, सूजन आने लगती है और ऐसे पेशेंट्स अक्सर पब्लिक प्लेस पे खाना खाने से घबराते हैं। अब तक ऐसे पेशेंट्स को हम एंटीबायोटिक से या एंटी इन्फ्लेमेटरी दवाइयों से या gland की गर्म सिकाई से treatment इनका हम करते आए हैं और हम इनके लिए कुछ जांचें करते हैं, जैसे कि सियालोग्राफी होती है, जिसमें कि हम एक डाई को डाल के इस रास्ते को और डक्ट को हम देखने की कोशिश करते हैं।
अब तक इन पेशेंट्स के लिए हमारे पास कोई अच्छा इलाज अवेलेबल नहीं था और अक्सर हम देखते थे कि अगर हमें gland में अगर हमें पथरी बन गई है और रास्ता ब्लॉक हो गया है तो हमें पूरे gland को ऑपरेशन करके चीरा लगा के निकालने की ज़रूरत पड़ती थी। इस वजह से ये gland हमेशा के लिए बॉडी से चला जाता था और बॉडी में ओवरऑल सलाइवा का जो रिसाव होता था वो कम हो जाता था। अब हमारे पास नई टेक्नोलॉजी अवेलेबल है जिसको sialendoscopy कहते हैं। इसमें बहुत ही पतले 1 mm के बराबर फ्लेक्सिबल और सेमी रिजिड एंडोस्कोप्स होते हैं जो हम मुंह के ज़रिए जो नेचुरल डक्ट होता है परोटिड gland का और सबमैंडिबुलर सलाइवरी gland का, उनको डायलेट करके उनमें ये हम एंडोस्कोप्स को डालते हैं और हाई मैग्निफिकेशन कैमरा सिस्टम में इन डक्ट्स को हम चेक करते हैं। अक्सर हम देखते हैं कि डक्ट में कोई पथरी बन रही होती है या फिर कोई हम देखते हैं कि नैरोइंग हो रही होती है जिसको हम लोग स्टेनोसिस कहते हैं या स्ट्रिक्चर कहते हैं। और अब हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के द्वारा ये पथरी को वहाँ से हम रिमूव कर सकते हैं और अगर पथरी ज़्यादा बड़ी होती है तो उसको लेज़र से हम ब्रेक कर सकते हैं या फिर ड्रिल करके उसे छोटे छोटे पीसेस में तब्दील कर सकते हैं और डॉर्निया बास्केट के द्वारा इनको हम निकाल सकते हैं। जो स्टेनोसिस होती हैं उनके लिए हमारे पास बहुत ही माइन्यूट माइक्रोस्कोपिक गुब्बारे अवेलेबल हैं जिनको हम लोग बलून कहते हैं और बलून के द्वारा इनको हम डायलिटेशन कर सकते हैं जिससे पतले रास्ते को चौड़ा किया जा सके, जिसके थ्रू जो सलाइवा का रिसाव है वो बहुत अच्छे तरीके से हो सके। इसके साथ साथ हम इनमें दवाइयाँ जैसे कि एंटीबायोटिक हो गई या एंटी इन्फ्लेमेटरी स्टेरॉइड्स हो गए, इनको भी हम डक्ट के अंदर डाल सकते हैं जिससे कि डक्ट जल्दी से सूजन कम हो जाए, उसमें हीलिंग अच्छी हो जाए और फिर वो अच्छे से काम करने लगे। इस नई टेक्नोलॉजी के द्वारा हम ज़्यादातर पेशेंट्स में gland को बचा पाते हैं और हम इसकी वजह से जो हमारे patient का रिकवरी है वो बहुत फास्ट हो जाता है। बिना किसी टाके के, बिना किसी चीरे के वो जल्दी से रिकवर कर जाते हैं और अपने काम पे वो वापस जा सकते हैं। इसके साथ साथ जो मुंह में टेस्ट डिस्टर्बेंस वगैरह भी इस तरह की टेक्नोलॉजी में मिनिमल होता है या ना के बराबर होता है। ये फैसिलिटी mayomhospital में अवेलेबल है और हमारे पास दूर दूर से patient आते हैं पथरी के, इस तरह के पथरी के इलाज के लिए। और हमने छोटे से छोटे पत्थर जैसे राइस ग्रेन के बराबर हो गए या फिर शुगर क्रिस्टल के बराबर हो गए, बहुत सारे stones एक ही patient में निकाले हैं इस तरह की प्रॉब्लम से ग्रसित patient में। Thank you.